दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे TOSSEX एक्सपी सिरप के बारे में। दोस्तों, हम बताएंगे इसके ढेर सारे फ़ायदे के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में, इसकी Price क्या होती है और इसे किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है। दोस्तों, इन बातों को जानने के लिए आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, इस वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहें। दोस्तों, TOSSEX एक्सपी कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स के अंदर आता है, जो कि दोस्तों शुगर फ्री होता है और 100 एम एल का बॉटल होता है। कंपनी की बात करें तो दोस्तों ये Abbott health care private limited company द्वारा इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचा जाता है और 100 एम एल बॉटल की Price की बात करें तो ये आपको इक्यानवे रुपये में ईज़िली हर किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। बात करें दोस्तों इसकी कंपोजिशन की तो दोस्तों इसमें guaifenesin, ambroxol, hydrochloride, terbutaline sulphate and menthol base से बेस ये है ये सिरप। दोस्तों कई बार हमें खांसी हो जाती है। दोस्तों खांसी होने पर हम कोई भी सिरप इस्तेमाल करने लगते हैं, लेकिन दोस्तों खांसी दो तरह के की दो तरह तरह की होती है, एक गीली खांसी होती है और एक सूखी खांसी होती है। दोस्तों सूखी खांसी में आपको बार-बार खांसी आता है और मुंह से कफ या बलगम नहीं निकलता और आपको गले में खराश टाइप लगता है और बार-बार खांसी आती रहती है। जबकि दोस्तों सूखी खांसी की ये पहचान, गीली खांसी की ये पहचान होती है कि उसमें आपको खांसी भी आता रहता है, साथ ही आपके मुंह से बलगम बहुत ज़्यादा निकलता है या फिर आपके सीने पे बहुत ज़्यादा बलगम जमा रहता है, जिसकी वजह से आपका सीना काफ़ी भारी लगता है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है और खरखराहट की आवाज़ भी आता है। दोस्तों गीली खांसी किन लोगों को होता है? जो लोग निमोनिया के शिकार होते हैं या फिर अस्थमा के शिकार होते हैं, इन्हीं लोगों को गीली खांसी की शिकायत होती है। तो दोस्तों TOSSEX एक्सपी जो है ये गीली खांसी के लिए एक बेहतरीन सिरप है। दोस्तों TOSSEX डीएमआर करके एक आ, सिरप आता है जो कि ख़ास तौर से सूखी खांसी के लिए वो होता है। दोस्तों ये खांसी की सिरप के फ़ायदे की बात करें तो अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ आता है मुंह से, बहुत ज़्यादा खांसी आती है, सीने पे बलगम जमा रहता है, सांस फूलता है, सांस लेने में तकलीफ़ होता है या फिर सांसें बहुत तेज़ चलती हैं, खरखराहट की आवाज़ आती है और गले में काफ़ी ज़्यादा कफ जमा रहता है, तो दोस्तों उन कंडीशन में इस टो TOSSEX एक्सपी सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर लोग निमोनिया और अस्थमा के पेशेंट को इस सिरप को देते हैं। दोस्तों इसके मात्र दो से तीन खुराक के अंदर ही भयंकर से भयंकर गीली खांसी जो है छू मंतर हो जाती है और सीने पर जो इतना कफ जमा रहता है वो भी मुंह के ज़रिए बाहर निकल आता है और सीना हल्का हो जाता है और सांस लेने में कोई तकलीफ़ नहीं होती, सांस भी नहीं फूलता या फिर खरखराहट जैसी समस्या भी दूर हो जाती है।
तो ये था दोस्तों इसके फ़ायदे के बारे में। लेकिन दोस्तों कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लें, तभी उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि दोस्तों कुछ मेडिसिन फ़ायदे पहुंचाते हैं तो कुछ मेडिसिन नुकसान भी पहुंचाते हैं। इसलिए आपको अपने करीबी डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही कोई भी मेडिसिन का आप इस्तेमाल करें। डोज़ की बात करें दोस्तों इसका, तो ये 100 एम एल का बॉटल है, जबकि मार्केट में आपको ये सौ साठ एम एल के बॉटल में भी उपलब्ध मिल जाता है। साठ एम एल का बॉटल दोस्तों ख़ास तौर से छोटे बच्चों के लिए आता है और 100 एम एल का बॉटल ख़ास तौर से बड़े लोगों के लिए आता है। दोस्तों इसमें ईच फाइव एम एल कंटेंट्स जाते हैं, गौफेंसिन पचास एम जी और एम्ब्रोक्सॉल हाइड्रोक्लोराइड पंद्रह एम जी, टर्बुटलिन सल्फेट इसमें एक दशमलव दो पाँच एम जी और ये मेंथोल बेस में ये सिरप बनाया गया है। यानी कि इसको पीने से गले में काफ़ी ठंडक लगती है और साँसें लेने में काफ़ी आसानी प्रदान होता है। तो डोज़ की बात कर रहे थे हम दोस्तों, तो इसका एडल्ट में जो डोज़ है टेन एम एल दिन भर में आपको तीन बार लेना चाहिए। और दोस्तों कोई भी खांसी का सिरप आप इस्तेमाल करें तो खांसी का सिरप पीने के बाद आप फ़ौरन कोई पानी या ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। बच्चों में डोज़ की बात करें तो दोस्तों बच्चों में इसका जो डोज़ है, अगर पाँच महीने से ऊपर का बच्चा है, एक दो तीन साल तक का है, तो उसे हम ढाई एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। यही बच्चा तीन साल से ऊपर यानी कि चार या पाँच छः साल का है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। Side effect की बात करें तो दोस्तों इसका Side effect कुछ खास नहीं है, लेकिन दोस्तों इसका ओवरडोज लेने से हाथ पैरों में कपकपी स्टार्ट हो जाती है, बहुत लोगों को चक्कर आने लगता है या फिर सुस्तीपन जैसा हो सकता है। तो दोस्तों इस तरह के इसके कुछ कॉमन Side effects हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो ये था दोस्तों TOSSEX एक्सपी सिरप के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।